बाई यो और बैनो डिये मैस्टोलोजी में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम देखने जा रहे हैं शनी का मकर में मार्गी ब्रह्मन अब देखिए बहुत कम दीनों के लिए अब शनी महाराज मकर राशी में रहने वाले यह वीडियो का इसलिए भी महत्व है वैचे तो मैंने कुम राशी का ब्रह्मन मकर राशी का ब्रह्मन कर चुका हूँ पर यह वीडियो बनाने की पीछे उद्देश यह है कि अब शनी महाराज तक्रिबन 80-85 दिन 80-85 डेज मकर में रहने वाले इसके बाद यही मकर राशी में शनी आएंगे 6 मार्श 9-2049 दोजा 59 में आप सोचे के तब इसमें से कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा तो उस समय पे यह शनी महाराज 30 साल बाद अल्मोस शनी महाराज आने वाल है 27 साल बाद तो इस समय पे आपको मकर राशी में शनी का जो कोई भी फ़ल लेना है इसके लिए यह 85 डेज बचे हुए देखें सभी को मकर राशी अलग अलग भाव में तो रहेगी किसी की चंदर की राशी रहेगी यह किसी की लगने की राशी रहेगी तो हरे के लिए यह मकर राशी में मारगी ब्रह्मन जो शनी का है वो क्या फल देने वाला है देखे 22 अक्तूबर को शनी महाराज मारगी हो चुके 29 तारिक तक वो स्थम्भी एकी डिग्री पे रहने वाले 23, 24 में और इसके बाद वो आगे चलेंगे और अगले आने वाले 80, 80, 80, 80 दिन में वो अपना राशी ब्रह्मान पूर्ण करके फिर से कुम्ब राशी में प्रवे का ब्रह्मन नहीं मिलेगा तो आप सभी लोगों को जो कारे भी शनी से क्योंकि शनी कर्मों का फॉल देता है हम सब जानते हैं कि शनी और कुछ नहीं हमारे कर्मों का फॉल देता है तो आपको आपके शनी माराज से मकर राशी में अपने ही घर में जो कोई भी फॉल लेना ह उसका यह उचित समय क्या होगा कि इसके बाद जब कुम्ब राशी में जाएगा तो वह उसकी मूल्तृ कोंडाशी उस्व का मतलब हम समझते हैं के हूँ समय पर शनी बहाराज जादा जादा शक्तिशाली और कठोर होते हैं शनी देखिए न्याय के देवता है इसलिए वो कठोर तो रहें गई वो अपना फल कुम राशी के लिए बहुत बड़ा बना के रखेंगे यह मकर राशी का जो शनी का अभी ब्रह्मन बचा है वो चार राशीों के लिए बहुत स्रेष्ट है यदि आपकी यह चार राशी है य आपको इससे अच्छा स्रेश्पल नहीं मिलेगा अब शरी महाराज जो गनीष्टान अक्षेत्र में हम सब जानते अभी गनीष्टान अक्षेत्र में वो चल रहे जो आगे भी वो गनीष्टान अक्षेत्र में चलने वाले वहाला है मार्च मार्च तक आर 거지 है यह और सभी खील तक रहें और को कुछ नए कार्यक कर लेने के लिए देखें समय के शनी मारच जब मकर राचि में होते हैं वह उसकी स्वक्री राशी और वो उसकी beginning start-up राशी है इसलिए मकर राशी जो हमारे काल पूरुस का भी दसंभाव काल पूरुस का भी यह दसंभाव होता है तो दसंभाव का मलता है कर्म का आरांब और उसके बाद उसका प्रनाम मिलता है सब्सक्राव में इच्छा पूर्ती होती है जो कोई भी आपको आपकी इच्छा पूरी करनी है जो कोई भी कार्य करना है स्टार्ट अप जिसे हम कहते कोई भी कार्य का आरंब करना यह आपको समय मिला हुआ है सो आप अग यदि कोई करियर से जुड़ा हुआ बड़ा परिवर्तन चाहते हैं क्योंकि इसके बाद वह समय लिए सताइस अठाइस साल बाद आएगा छे मार्च दो जार उन्चास सिक्स्त मार्च टू थाउजन फॉर्टी नाइन सोच लीजे सो उस समय पे करियर अपी जो आपको समय मिला है इसमें आपको करियर व्यापार व्यवसाई कर्म यदि आप पॉलिटिक्स में भी आना चाहते तो यह बहुत ही उचित समय है जिन जिन लोगों ने इसके 30 साल पहले जब मकर राशी में शनी था वो आज जिनों ने अपना करियर चालू किया था वो आज सभी अपने टॉप पोजिशन पर है आप कोई भी व्यक्ति ले लिए जो अभी आपके मिनिस्टर है या आपके चिफ मिनिस्टर है या तो प्रध ज़ान मंत्री क्यों नहीं है उन सभी ने आज से 30 साल पहले अपना पॉलिटिकल करियर बहुत तेजी से आगे बढ़ाया था तो आपके लिए भी कोई भी अधूरा काम है उसको पूरा करने का समय चालू कर दिजे देखे यह कब पूरा होगा यह आपके हाथ में नहीं है आ आपना पोजीशन पद बढ़ाने के लिए अपना कोई भी छोटा मोटा काम चालू करने के लिए आप चाहते के मेरा खुद का वेवसाय हो इन्वेस्टमेंट करना चाहते तो इन्वेस्टमेंट के लिए यह बहुत उच्छी समय है 22 अक्तूबर से लेके 17 जनवरी 17 जनवरी चोटे मोटे काम करने वाले स्मॉल स्केल कोई काम में मूवमेंट लाने के लिए आपके लिए बहुत अच्छा समय है इस समय का जितना ज्यादा उप्योग कर लेंगे देखें यह आये थे 20 जनवरी 20 जनवरी 2020 को उसके बाद बहुतों का कार्य ऑनलाइन चालुआ है मैंने क सभी को अशर हूई पर सभी को मौका मिला था सभी को मोका मिला कि कुछ नया करने जया हूँ बहुत थोने अपना स्टार्टाप शुरू किया है और यह स्टार्टाप सभी के लिए बहुत लाबether होगा सो यदि कोई चुक गया है रह गया है उनको भी अगर को gest市 टाटप्कन जरना हुआ शनियूए कोई भी आपके पुराने कारे क्यों ना हो उसके लिए आपको आगे बढ़ना है यह आगण आपकी चंदर की राशे तो भी समझना है और यदि यह आपकी लगने की राशे तो तो भी आपको इसमें कार्या आरंब कर देना है, अपने कर्या से रिलेटेड, यदि आप अभी अभ्याज कर रहे हैं, तो भी आप कुछ ना कुछ अपने तौर पे कार्या आरंब करना चालू कर दिजे, मेश वालों के लिए ये इसरेश समय है, दूसरा समय रुषवराशी य अपने स्कील को डेवलप करना है, तो ये बहुत अच्छा समय है, और यदि आपको धर्म में, अध्यात्म में रुचिए और उस तरव अगर आपको जाना है, तो भी ये बहुत अच्छा समय है, यदि आप योग ध्यान, मेडिटेशन कर देखिए कि धर्म से अनुसार, क्य ये पास हो रहे, तो धर्म के अनुसार, यदि आपको कुछ परिवतन करना चाते है, तो भी अच्छा समय है, विदेश में है या विदेश में जाना चाते है, तो उसके लिए भी आपके लिए या स्रिष्ट समय है, तुला राशी या तुला लगना के लिए, तुला राशी को आप अगर परिवत्तन करना चाहते बदलाव लाना चाहते पुराने में से नए में जाना चाहते तो यह आपके लिए स्रेश्च समय है आपके लिए योग कारग भी यह योग कारग है और आपके लिए यह स्रेश्च समय है यदि सुख के साधनों में कुछ बदलाव लाना या आपके लिए समय है यदि आपने इसके लिए कोई कर्म किया तो आपको भी सेश्वल मिलेगा इसके बाद चौती जो विक्ति हैं वो स्वयम मकर राशी वाले जिनका मकर राशी या मकर लगने हैं उनके लिए भी एक आखरी समय है अपने बारे में खुद के लिए जो कोई भी परिवर्तन करना चाहते वो कर लिजे अपने में बदलाव लाना है आपके शरीर के बारे में आपको कोई बदलाव लाना है तो यह एक हुचित समय तो इसका ज्यादा से ज्यादा उप्योग करें और अपने आपको इस समय पे बहार ले आएए अपने आपकी अपनी स्कील को अपनी उर्जाओं को अपनी शक्तियों को पैचाने और बहार आईए और कर्म करिए सो यह मेश व्रुषब तुला और मकर राशी या लगनों के लिए यह एक अंतिम अच्छा ऑपचिटी है ऐसा मुका वापस नहीं मिलेगा अब बात करते हैं मितुन वालों के लिए यह आपके जियोन में आखरी भाई का परणाम है अस्टमबाव से शनी जो जा रहे है इसके बाद आप भाई से मुक्त हो जाएंगे कोई चीजों में रहस्य में जाना है रिसर्च करना है आपके कोट कचेरी या तो विल वार्से के मुद्धे उसको असुल जा दीजे यह जो अस्टी दिन मिले इसके लिए अच्छा है करक वालों के लिए ये आखरी चुनोती वाले लोगों को मिलने का समय करक वालों के लिए सब्तमबाव से जा रहा है यदि शादी में भी परेशानी चल ले तो थोड़ा बक्त निकाल दीजे और इससे आप शांती पाईए अपने लोगों से मिलिये और जो कोई भी तकलिफ है उसका इलाज कराईए उसमें समझोता करिये सिंग लगनवालों के लिए चाटे बाव से जा रहा है सिंग राशी या सिंग लगनों के लिए चाटे से ब्रह्मा कररावाशनी आपका कर्ज मुक्त कर सकता है करज से चूटना चाते यह बहुत अच्छा समय सो आप उससे मुक्त हो जाएंगे सो करज मुक्ति पुरानी बीमारी से मुक्ति पानी है तो बहुत अच्छा समय पर उत्या आपके लिए लाबदायक नहीं है कष्ट करना पड़ेका कन्या वालों के लिए पंचम भाव से जा रहा है ये भी आपको आपके उच्च ब्यास में बहुत कठीनाई देगा, मुश्केली देगे आपको उस चैलेंज से बाहर निकलना पड़ेगा रुषिक वालों को दीसरे वाव से जा रहा है, यात्रा मुशाफरी में जो कोई भी कठीनाई ये वो आपको थोड़ी बहुत करनी पड़ेगी, नए साहस पराक्रम में थोड़ी जादा मेनत करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको परणाम मिल सकता है दनु वालों के लिए, दनु राशी, दनु लगन वालों के लिए ये दूसरे वाव से जा रहा है, पैसे से जूड़ी भी, जो भी आर्तिक आयोजन करना है, इसके लिए स्रेश समय है वो कर लीजे, और साथ-साथ में यदि आप चाहते कि आपके सबन भी अच्छे बने रहे, लंबे अर्शे तक बने रहे, अगले 27-28 साल के लिए अगर आप कोई नया सबन बनाना चाहते, बहुत अच्छा समय है कुम्बो वालों के लिए 12 भावे आपके बन्दन से मुक्ति पाने के लिए, खर्च जो कोई भी खर्च होना है उसका आयोजन कर दीजे, क्योंकि खर्च से अब आप थोड़े मुक्त हो जाएंगे, व्याय नुक्सान बन्दन से मुक्त होने का समय है, या सी दिन में कोई न के बाद आपको कोई तकलिफ नहीं होगी, तो ये सभी राशियों लगन में में शुर्चब, तुला और मकर वालों के लिए ये श्रेश समये, ऐसा अच्छा उसर वापस नहीं मिलेगा, आप इसका अच्छे से अच्छे अप्यक करें, इसी के लिए मैंने ये वीडियो बना नया कर पाए, सभी के लिए कर्मों के लिए नया कर्म करने के लिए बहुत अच्छा समय है, कुछ ना कुछ परिवर्तन लाइए अपने कर्मों में और लाब पाईए, इसी तरह की अधिक जानकारी के लिए आप मुझे यहां पर दिये वे वाट्सप नंबर पर संपक कर सकत हैं, और आप मेरे चैनल को, डिये मेस्टोलोजी को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कीजिए, बैल आइकोन दबाईए, ताकि आपको इसी तरह की इन्फोर्मेशन ज्यादा से ज्यादा मिलती रहे, तो यही आशा और उमीद के साथ, आप सब से आगया चाहता हूँ, कि इसका आप ज्यादा से ज्यादा उप्योग करेंगे और लाब लेंगे, धन्यवाद, नमस्कार